अगर पूरी शिद्दत से किसी चीज को चाहो तो सारी कायनात आपको उससे मिलाने में जुट जाती है। If you love something wholeheartedly, the entire universe conspires to make you have it. दोस्तों, ये जो हमारी कहावत है हिंदी की, इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके मैं आपको LAWOFATTRACTION समझाऊंगा। LAWOFATTRACTION में क्या होता है, वो क्या कहता है कि अगर हम किसी चीज को बिल्कुल शिद्दत से चाहते हैं, सच्चे मन से चाहते हैं, उसी के बारे में निरंतर सोचते रहते हैं, पॉजिटिवली सोचते हैं कि ये चीज़ तो मेरी होनी ही होनी है, और शायद होने की प्रोबेबिलिटी बिल्कुल कम होती है, उस केस की बात कर रहा हूं। जैसे आप किसी को प्यार करते हो, सौ परेशानियां सामने खड़ी हुई हैं, आपको कोई पर्टिकुलर कोई बहुत ही टफ सा करियर बनाना है, लेकिन आप उसके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हो और उसी चीज़ के बारे में सोचते रहते हो, पॉजिटिवली सोचते रहते हो, बस मुझे ये करना ही करना है, और कुछ दिमाग में नहीं आता, फेलियर्स वेलियर्स कुछ नहीं सोचते, सिर्फ ये लगता है कि मुझे कुछ ना कुछ इसके लिए करना है, मुझे यही करना है। सपने भी संजोने लगते हो, अपने आप को इमेजिन करने लगते हो उस इंसान के साथ या उस पोजीशन पे। वहां अप्लाई होता है LAWOFATTRACTION कि आप किसी चीज से इतना ज्यादा अट्रैक्ट हो गए, इतना पॉजिटिवली उसके बारे में सोच रहे हो, तो पूरा ब्रह्मांड, पूरी यूनिवर्स कॉन्स्पायर करती है, कुछ ना कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं जो आपको उनसे मिला देती हैं। शायद आपकी किस्मत में ना भी मिलना हो, लेकिन इतना ज्यादा सोचने के बाद, इतना ज्यादा पॉजिटिवली उस चीज के बारे में प्रयास करने के बाद आप उस चीज से मिल जाते हो, कुछ ना कुछ ऐसा चमत्कार हो जाता है। इसे मैं समझता हूं LAWOFATTRACTION। अब जो अगला बड़ा क्वेश्चन है वो है कि क्या मैं LAWOFATTRACTION में बिलीव करता हूं? तो दोस्तों, मैं इसका जवाब यस या नो में नहीं दे सकता। दो या तीन बार मेरी जिंदगी में LAWOFATTRACTION काम आया है और मैंने ऑब्जर्व किया है। वो तो मुझे ये टर्म पता ही नहीं था कि LAWOFATTRACTION कुछ होता है। जब बाद में पता चला तो रियलाइज हुआ, तो मैंने उस एक्टिविटी को, उस इंसिडेंट को एसोसिएट करा, तो मुझे समझ में आया कि हाँ, LAWOFATTRACTION ने काम किया। लेकिन तो भी मैं आपसे इतना ही कहूंगा कि मैं इस कॉन्सेप्ट पे 33% बिलीव करता हूं। जो पासिंग मार्क्स होते हैं ना, पास तो हो रहा है लेकिन ग्रेसफुली पास नहीं हो रहा, इतनी इस कॉन्सेप्ट की इंपॉर्टेंस है, इतना मैं इस कॉन्सेप्ट पे बिलीव करता हूं। अब दूसरी बात आती है LAWOFKARMA, डीड्स, कर्म। कर्म क्या होते हैं? जो भी हम एक्टिविटी कर रहे हैं वो कर्म है। मैं बॉटल उठा के पानी पी रहा हूं वो भी कर्म है, मैं किसी की मदद कर रहा हूं कर्म है, किसी को गाली दे रहा हूं कर्म है, पढ़ाई कर रहा हूं कर्म है। तो बेसिकली कर्म तो कोई भी एक्टिविटी हो गई। जो LAWOFKARMA है ना, वो ये कहता है कि आपको अपने कर्मों का फल मिलता है। अच्छे कर्म करोगे तो अच्छे फल मिलेंगे, बुरे कर्म करोगे तो आगे पीछे बुरे फल मिलेंगे। LAWOFKARMA ये कहता है। आपने आज किसी की मदद कर दी आउट ऑफ द वे जाके, तो आगे आपके साथ भी कुछ अच्छा होगा। आज आप किसी को परेशान कर रहे हो, प्रताड़ित कर रहे हो, तो आगे चल के आपके साथ भी बुरा हो जाएगा। इसे कहते हैं LAWOFKARMA। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि मैं LAWOFKARMA पे कितना बिलीव करता हूं।
दोस्तों, इस पे भी मैं सिर्फ 33% ही बिलीव करता हूं, सिर्फ पासिंग मार्क्स ही इसको देता हूं, क्योंकि अगर LAWOFKARMA काम करता तो छोटे-छोटे बच्चों के एक्सीडेंट नहीं होते, छोटे-छोटे बच्चे मरते नहीं, उनको कैंसर नहीं होता, अच्छे-अच्छे लोगों की कैंसर से या किसी बीमारी से, खराब बीमारी से, एक्सीडेंट से मौत ना होती, अच्छे लोग हमेशा आगे बढ़ जाते, ये जो क्रिमिनल है, रिश्वतखोर लोग हैं, ये सक्सेसफुल ना होते। लेकिन तो भी ये कॉन्सेप्ट काम करता है, मैं इस पर सिर्फ 33% ही बिलीव करता हूं। अब मुद्दे की बात पे मैं आऊंगा, इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को जोड़ दूंगा, LAWOFATTRACTION और LAWOFKARMA, इनको मैं जोड़ दूंगा, इनको मिला के एक नया कॉन्सेप्ट बनाऊंगा जो कि 33% प्लस 33% यानी कि 66% मार्क्स ले आया और जो कि बिल्कुल पास है, जिसकी काफी रेलेवेंस है लाइफ में और जो आपको 66% तक सक्सेस दिलवा सकता है, जो कि बहुत ही अच्छा नंबर है। अब दोस्तों, आपको कोई चीज चाहिए, किसी चीज के लिए आप बहुत ज्यादा पैशनेट हो, चाहे वो कोई इंसान हो, चाहे वो कोई करियर हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे कुछ भी हो, आप किसी चीज के लिए बहुत ज्यादा पैशनेट हो, उसी के दिन रात सपने संजोते हो, आपको वही चाहिए। ठीक है, अब क्या होता है, जब आपको कोई चीज इतने पैशनेटली चाहिए होती है ना, पूरे दिन पूरी रात उसी के सपने देखते हो और कुछ नजर नहीं आता, तो जायज सी बात है आप उसके लिए बहुत ज्यादा प्रयत्न भी करोगे, कोशिश भी करोगे, उसके रिलेटेड कर्म भी करोगे। अब क्या होता है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हमारी लाइफ में आती रहती है, हम रियलाइज भी नहीं करते। लोग तो ये सोचते हैं एक बार फेल हो गया तो बस जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता, जबकि जिंदगी जब तक आप जीते हो आपको निरंतर नई नई अपॉर्चुनिटी लाके देती है। अब ये अपॉर्चुनिटी हम लेके आते हैं रेलेवेंस में उस पर्टिकुलर पैशन के। जब आपने किसी चीज को पैशन बना लिया या आप उसके लिए बहुत ज्यादा पैशनेट हो, इच्छुक हो, तो जब भी उसके रिलेटेड कोई भी अपॉर्चुनिटी आएगी, और अपॉर्चुनिटी आती ही आती है, नहीं भी आती तो आसपास घूमती रहती है, आप उसको पकड़ लेते हो। तो आप ऐसी छोटी से छोटी अपॉर्चुनिटी को पकड़ लोगे, हाथ से जाने नहीं दोगे, चाहे उसका सक्सेस रेट 1% ही क्यों ना हो। अक्सर लाइफ में क्या होता है, जो बहुत ही लो सक्सेस की अपॉर्चुनिटीज हमारे सामने आती है ना, हम उनके बारे में सोचते ही नहीं, आउटराइटली रिजेक्ट कर देते हैं। क्यों? चांसेस ऑफ सक्सेस बहुत कम है। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि जो 1%, 2%, 5% सक्सेस रेट निकाला है, किसने निकाला है? ये तो पुराने एक्सपीरियंसेस से, पुराने रिजल्ट से निकला हुआ है, एस्टिमेशन है, ये कोई 100% गारंटी थोड़ी है। This is only an estimation. और जो टाइम है ना दोस्तों, टाइम और जिंदगी, ये मिलके सारे एस्टिमेशंस को उल्टा सीधा घुमा देते हैं और नए नए रिजल्ट्स प्रोड्यूस करते रहते हैं। पुराने एस्टिमेट्स को झूठ साबित करना, नए नए एस्टिमेट्स डेवलप करना, यही समय का काम है। तो ये जो 1% अपॉर्चुनिटी आपको शायद दिख रही है, कई बार आप इसको करने बैठ जाओ तो आपका लक, आपकी किस्मत और कई बार अपॉर्चुनिटी ऐसे काम करेगी कि वो 1% को 100% बनते देर नहीं लगेगी। यही हम इंसान मात खा जाते हैं और यही वो इंसान जो बहुत ज्यादा पैशनेट हो जाता है, सक्सेसफुल हो जाता है। वो ऐसी छोटी-छोटी, ऐसी नाकाबिल, ऐसी अजीब सी अपॉर्चुनिटीज को भी पकड़ लेते हैं, जाने नहीं देते हाथ से। बस मुझे इस चीज के लिए प्रयत्न करना है। अब ऐसी 10 अपॉर्चुनिटी उन्होंने पिक कर ली, उनमें से एक का तो क्लिक करेगी ना।
एक आध को तो टाइम डिफाई करेगा ना, आपका लक डिफाई करेगा ना। इस तरीके से वो सक्सेसफुल हो जाते हैं। तो सीधी सी बात है, जितने ज़्यादा आप एक चीज़ के लिए एफर्ट्स डालोगे, जितनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ पिक करोगे, जितने ज़्यादा पॉजिटिव कर्म उसके लिए करोगे, उतने ही आपके सक्सेसफुल होने के चांस तो बढ़ ही जाएंगे। और कर्म आप इतने ज़्यादा क्यों कर रहे हो? क्योंकि आप बहुत ज़्यादा पैशनेट हो, पागल हो उस चीज़ के लिए। तो यहाँ LAWOFATTRACTION यानी कि किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत ज़्यादा पैशनेट होना, और LAWOFKARMA उसके लिए डीड्स करना, ये दोनों आके मिल जाते हैं। पैशनेट हो तो बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज पिक करोगे, मेहनत करोगे, वहीं आपको रिजल्ट्स मिलते हैं। इसी तरीके से LAWOFATTRACTION और LAWOFKARMA मिलके बहुत अच्छा काम करते हैं, बहुत हाई परसेंटेज ऑफ सक्सेस आपको दिखा देते हैं। अब इसका हमारे जीवन में क्या महत्व है, इससे हम क्या सीख ले सकते हैं? इससे आप यही सीख ले सकते हो, आप किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हो, आपको वो चाहिए ही चाहिए, वहीं आपका LAWOFATTRACTION काम करना चालू करता है। लेकिन आपको उसके रिलेटेड सारी अपॉर्चुनिटीज पिक करनी पड़ेंगी, मेहनत करनी पड़ेगी, निरंतर प्रयास करने पड़ेंगे, फेलियर से घबराना नहीं होगा, तब जाके दोनों चीजें मिलके आपके सक्सेस रेट को बहुत ज्यादा हाई कर देंगी, सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे।